एपिसोर के शुरूआत में हम देखते हैं कि किम जंग और यूरी आपस में बात कर रहे थे यूरी कहती है कि जैसा उसके डैट के साथ हुआ है वैसा किसी और के साथ ना हो इसके लिए ये ज़रूरी है कि लीप्यून जैसा इंसान किसी भी कंपनी का CEO ना रहे किम जंग थोड़ा सोचता है फिर यूरी को अपना कबर्ट खोल कर दिखाता है जिसमें उसने दोहान और लीपियून के अगेंस बहुत से एविडिन्स और केस फाइल्स कलेक्ट करके रखा था किम जंग कहता है लीपियून ने कंस्रक्शन कंपनी के थूप बहुत से लोगों की जिन्दगी बरबाद कर दी है और अब तो उसे पूरा दोहान ग्रूप मिलने वाला है किम जंग की मॉम छुपकर उन दोनों की बाते सुन रहे थी तो किम जंग उन्हें सामने आने को कहता है किम जंग अपनी मॉम से कहता है कि मुझे आपसे उन स्टॉक्स के बारे में बात करनी है जो आपको नानी से मिली है अगले सीन में हम देखते हैं कि लीपियून दुहान के शेयर होलर्डर्स मीटिंग में आता है तो वहाँ किम जंग अपनी मॉम और यूरी के साथ पहुंचता है उन्हीं महाँ देखकर लीपियून हैरान रह जाता है और पूसता है कि तुम लोग यहां क्या कर रहे हो से कुछ इशारा करती है असल में वो किम जंग के साथ मीटिंग के पहले उससे मिली थी क्योंकि वो तो उसका पुराना बॉस ही था यूरी ने उससे कुछ हिंड देने को कहा था जो वो लोग लीपियून के अगेंस यूज कर सके उस लॉयर को तो पता था ही कि लीपियून अपना प्लान 000 मनाया था सारे दुहान कंपनी के शेर्स मिलाके लिपy उनके पास 38,5% शेयर्स ते चेर्मेन किम जंग की मॉम साथग सेर्स मिलाने के लिए उनके शेयर्स कम थे अगर उन्हें गदाओंक फार्मा के शेयर्स मिल जाते तो ये लोग जीत सकते थे यूरी और किम जंग फिर गदांग फार्मसिटिकल के सीओ के पास जाते हैं गदांग फार्मा के सीओ ने कुछ टैक्स फ्रॉड किया था तो ये लोग उसे थोड़ा ब्लैकमेल करते हैं और उसके शेयर्स खरीद लेते अब इदर मीटिंग में लीपियून किम जंग से कहता है कि तुम इतना क्यों कर रहे हो तो किम जंग कहता है तुम समझे नहीं क्या मैं दोहान ग्रूप के पीछे नहीं पढ़ा हूं बलकि तुम्हारे पीछे पढ़ा हूं मीटिंग में चेर्मेन फिर खुद आते हैं और प्ल और एक्तम उसके पास ले जाकर रोग देती है लीपियून तो डरके गिर जाता है तो यूरी कहती है उपस सारी मुझे लगा तुम वही हो जिसने मुझे कार से धक्का मारा था मीटिंग की वज़ा से एक तरफ लीपियून गुस्से में पागल हुए जा रहा था वही दूसरी तरफ यूरी और किम जंग सेलिबरेट कर रहे थे नेक्स सीन में हम देखते हैं कि यूरी ही यून के डैट के फ्यूनरल में जानी के लिए निकलती है तो किम जंग भी साथ चलने की बात कहता है वहाँ पहुंचकर वो लोग देखते हैं कि ही यूरी किसी तरह उसे बचाती है ही यूरी को एक पेपर का टुकड़ा देकर कहती है कि ये उसके डैड ने मरने के पहले उसे दिया था पर वो समझ नहीं पा रही है कि इसमें क्या लिखा है ही यून ये भी बताती है कि उसके डाट के घर पे एक सेफ मिला है पर कोई भी उस सेफ को खोल नहीं पा रहा है उस पेपर में एक पजल लिखा था यूरी और किम जंग कैफे आकर बाकी लोगों की मदद से उस पजल को सॉल्व करके एक पिन कोड निकाल लेते हैं फिर दोनों आकर ही यून को इस बारे में बताते हैं ही यून और उसके भाई तो उनके डाट के फ्यूनरल में बिजी थे तो ही यून जाकर उन्हें पिन ट्राई करने को कहती है वो लोग ही यून के डाट के घर जाते हैं यून यून गैंग और जून बाहर पहरा के लिए और अंदर से उन्हें बस एक पॉट मिलता है जिसमें मिट्टी रखी हुई थी वो लोग बहुत हैरान होते हैं ये देखकर कि बस एक पॉट है यहां तब तक सेक्यूरिटी के लोग भी अलाम एक्टिवेट होने से वहां पहुंच गए थे जून तुरंत यूरी को कॉल करके बताता है सेक्यूरिटी वाले घर के अंदर गुश चुके थे तो किमजंग पार्क और यूरी तीनों छट से कूद कर वहां से भाग निकलते हैं वो लोग वापस आकर ही यून को वो पॉट देते हैं ही यून ऊपर से मिट्टी थोड़ा हटाती है तो उसे एक नोट मिलता ह उस नोट में उसके डैड ने उसके लिए बहुत ही प्यारा सा पोएम लिखा हुआ था सब लोग थोड़ा अफसोस कर रहे थे कि कुछ पैसा या कुछ कीमती चीज नहीं मिला तो ही यून कहती है कि कोई बात नहीं पता नहीं मैं अतनी गुसे में क्यूं थी शायद मैं बस यह जानना चाहरे थी कि डैड मुझे भी मेरे भाईयों की जितना प्यार करते हैं पर डैड ने मेरे लिए परसनल नोट छोड़ा तो बस अब मुझे और कुछ नहीं चाहिए यह लोग बात ही कर रहे थे तो किमजंग का पप्लिशर दोस्त आकर उसे अपने साथ चलने को कह करता है उसने उस अन्रजिस्टर कार का पता लगा लिया था जिससे यूरी को धक्का मारा गया था दोनों उस जंक्यार जाते हैं जहां वो कार थी जंक्यार का ओनर कहता है कि कार एक आदमी लेकर आया था पर उससे जादा उसे कुछ याद नहीं मां सेसी टीवी भी लगा थ पर वो दिखाने को ready नहीं था उसने अपने जंक्यार्ड में बहुत से illegal कार रखे हुए थे तो गिम जंग उसे थोड़ा blackmail करता है और तब जाकर वो CCTV दिखाने को ready होता है CCTV में वो लोग उस आदमी को देखते हैं जो कार लेकर आया था वो लोग उसे पहचानते तो नहीं थे पर उसका tattoo थोड़ा notice करते हैं जो बहुत अलग सा था दूसरे सीन में हम देखते हैं कि लीपियून का आदमी उससे कहता है कि हम पकड़े जा सकते हैं ये सुनकर लीपियून थोड़ा घबराता है और कहता है कि उसको रास्ते से हटाओ अगर उसने किम जंग को सब बता दिया तो किम जंग मुझ तका जाएगा और फिर मुझे कि हटाना पड़ेगा इधर यूरी अब भी उस पोईम के बारे में सोच रही थी जिसे ही यून के डैड ने उसके लिए लिखा था उस पोईम में फ्लावर्स को लेकर कुछ लिखा था तब एक किम जंग यूरी के लिए फ्लावर्स लेकर आता है जिससे यूरी बहुत खुश हो पर वो लोग वहाँ पहुंसते हैं तो उस फिल्ड में फूल लहला हा रहे थे ही यून ये देखकर बहुत एमोशनल हो जाती है क्योंकि इतने सारे फूल उसके डैड ने सिर्फ उसके लिए लगा रखा था सब लोग वहाँ बिजी हो जाते हैं यूरी फिर किम जंग से पू कर कि उसके डैड ने ये उसे देने को कहा था वो लोग वहीवल अपिन यूज करके बैक खोलने का ट्राइब करते हैं तो बैक खुल जाता है और उसमें गोल्ड ब्रिक्स भरे वे थे सब लोग ये देखकर शौक थे क्योंकि उस गोल्ड का एमाउंट करीब करीब 10 मिलियन दॉलस था उसमें से उन्हें ही उनके डैड का एक वीडियो रिकॉर्डिंग मिलता है जिसमें उन्होंने ही उनके लिए मेसेज चोड़ा था और ये भी बताया था कि जो वसीयत उन्होंने पहले बनाई है वो अपनी इच्छा से नहीं बनाया था उनके बेटों ने उनसे ज किया था पर ही यून बहुत काइंड हर्टेड है इसलिए वो सारे एसिट्स को एकवली डिवाइड करना चाहती है यून फिर यूरी को एक गोल्ड तोड़ देती है जो बहुत कीमची था और खहती है कि वह पैसों को अच्छे यूज मिलाएगी अगले सीन में हम देखते है कि यूरी वापस आती है तो उसे किम जंग का एक बुक मिलता है उसमें एक बुक मार्क लगा देखकर उसे कुछ याद आता है फ्लैश वैक सीन में हम देखते हैं कि जब यूरी और किम जंग कॉलेज में पढ़ा करते थे तब यूरी ने उसे ये बुक मार्क दिया था फिर लोग आकर उसे legal advice ले ये याद आने पे यूरी भाग कर कैफे से बाहर निकलती है और building को देखती है तो उसे realize होता है कि ये तो वही building है फिर उसे किम जंग से related सारी बाते याद आने लगती है और उसे समझ आता है कि किम जंग उसे बहुत पहले से प्यार करता था यूरी दोड के उसके घर जाती है पर वो वहाँ नहीं था तो वो से फिर पता चलता है कि वो अपनी मॉम के घर गया है तो वो वहाँ से कैब लेके निकलती है किम जंग अपनी मॉम को उनके घर छोड़ने आया था क्यूंकि उसकी मॉम वापस उसके डाट के पास जाना चाती थी किम जंग वहाँ से निकलता है तो उसे उसके दोस्त का कॉल आता है जो बताता है कि उस टैटू वाले आदमी का पता चल गया है उस आदमी ने दोहान कंस्रक्शन के किसी इंपलाई का बहुत पहले मर्डर किया था और अब वो कहीं छुपा हुआ है किम जंग ये सुनकर घबराहट में यूरी को कॉल करने लगता है फिर उस टैटू वाले आदमी को देखते है लीपियून उसे चाकू मार देता है और कहता है कि मैंने तुमसे कहा था कि कोई एविडेंस नहीं छोड़ना लीपियून पागलो जैसा बिहेव कर रहा था और अपने आदमी से कहता है कि इस बार कोई सबूत मत छोड़ना इधर यूरी किम जंग को ढूंटे हुए वहा तक पहुँच गई थी और किम जंग उस पे गुसा करता है कि मैंने तुमसे कहा था कहीं अकेले नहीं जाना तो तुम यहां क्या कर रही हो यूरी उससे पूस्ती है कि तुम इतना पहले से मुझे कैसे प्यार कर सकते थे तुमने कुछ बताया क्यों नहीं था किम जंग कहता है मुझे क्या बताना चाहिए था ये कि मैं तुमसे हमेशा से प्यार करता हूँ और अब मुझे से वेट नहीं किया जाता मैं बस तुम्हें हग करना चाहता हूँ और तुम्हें किस करना चाहता हूँ यूरी उसे अपनी तरफ खीच कर किस कर लेती है और ये एपिसोड यही खत्म होता है आगे क्या हुआ जानने के लिए मिलते हैं अगले एपिसोड में अगर एक्स्प्लेनेशन पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब करें थैंक यू फूर वाचिंग